वेलकम टू ड्रीम लेंड हम अपने सभी दोस्तों को उनके सपने की वियाख्या के फेवरेट चैनल ड्रीम लेंड पर स्वागत करते हैं हमारा आज को टॉपिक है सपने में कुई बहुत छोटा सा रूम या कमरा देखना अगर किसी विक्ती ने सपने में देखा कि किसी बहुत बड़े घर के अंदर कोई छोटा सा कमरा है तो इसका मतलब है कि आप दूसरे विक्तियों को धोका देते हैं जूट बोलते हैं फ्राड करते हैं और अगर कोई विक्ती सपने में देखे कि किसी बहुत बड़े घर में कोई छोटा सा कमरा है आप करेक्टर के अच्छे हैं आप गलत काम नहीं करते आप एक अच्छी लाइफ बिता रहे हैं तो फिर इस छोटे कमरे को देखने का मर्थ ही ये होगा कि आपको कोई धोका देग और आप उसके धोके में आ जाएंगे सपने के अंदर किसी छोटे से कमरे को देखने का मतलब अपने दुश्मन का आप पर विजे पाने के लिए कोशिश करना और आपको ये नजर आ जाना समझ जाना कि वो आपको डाच करने वाला है और उसके बाद आप अपनी कमरा देखे तो इसका मतलब आपका पेट और आपकी गंदी या अच्छी हरकतें आदतें या आपकी होबीज होता है अगर किसी ने देखा के छोटा कमरा बड़ा संदर सफ सुथरा है तो इसका मतलब है कि आप किसी भी पेट की बیहमारी में मुबतला नहीं और आप मिजा आज करेक्टर के अच्छे हैं लेकिन अगर आपने देखा कि वो छोटा कमरा गंदा है उससे गंदी समेल आ रही है तो इसका मतलब है कि एक आपका पेट खराब है नमबर दो आप लोगों को अपने शब्दों से घायल करते हैं जूट बोलते हैं धोका देते हैं प्लीज इन क कामों को छोड़ दीजिए सबने में अगर कोई विक्ति अपने ही घर के अंदर कोई छोटा सा कमरा देखे और ये देखे कि उसकी देख भाल नहीं की जा रही तो इसका मतलब है कि आपने अपनी लाइफ को सेटल करने के लिए जो लाइफ गोल सेट किये थे आप उनको अच जारी रखिये धीरे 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 आप सक्सेस्फुल हो जाएंगे मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने अनुमती चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ